नमस्कार दोस्तों, मैं अभिषेक स्वागत करता हूं आप सभी का अपने इस YouTube चैनल अभी INFOWORLD पर। आज हम जानेंगे कि कैसे आप Excel में बिना VBA या मैक्रो के एक Dynamic Calendar बना सकते हैं। इस वीडियो में हम आसान स्टेप्स में सीखेंगे कि कैसे आप अपने Excel शीट को एक पावरफुल टूल में बदल सकते हैं, जिससे आप तिथियां, घटनाएं और बहुत कुछ ट्रैक कर सकते हैं। तो चलिए बिना देरी के शुरू करते हैं और देखते हैं यह मैजिक कैसे होता है। एंड तक बने रहिएगा वीडियो पर, बिल्कुल भी वीडियो स्किप मत करिएगा, क्योंकि यह वीडियो आपके काम को और भी आसान बना देगा। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने कैलेंडर पहले से बना रखा है, जिसमें आप देखोगे 2023 लिखा हुआ है, अगस्त मंथ लिखा हुआ है। अब अगर मैं अगस्त मंथ को जैसे ही मैं जुलाई करता हूँ तो यहाँ पर कैलेंडर चेंज हो जाता है। अब मैं यहाँ पे करंट मंथ, करंट ईयर है 2024, वो इंसर्ट करता हूँ तो कैलेंडर चेंज होता है। और मैं मंथ में अभी अगस्त चल रहा है तो अगस्त डालता हूँ तो कैलेंडर अपडेट हो जाता है। और आज की डेट है सेवन्थ अगस्त, तो वो यहाँ पे अलग कलर में हाईलाइट हो जाती है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं कि मैंने ये कैलेंडर किस तरह से बनाया है। आप भी स्टेप बाय स्टेप सीख के खुद ये कैलेंडर बहुत ही आसानी से बना पाओगे। दोस्तों सबसे पहले मैंने ये नई सीट ओपन कर ली है। इसके अंदर अब मैं यहाँ पे चला जाता हूँ और यहाँ पर टाइप करता हूँ मंडे और इसे ड्रैग कर लेता हूँ। संडे तक आपको ड्रैग कर लेना है। अब यहाँ पर हम टाइप करेंगे 2024 और दो सेल को मर्ज कर लेना है। फिर यहाँ पर इस सेल को मर्ज करना है और यहाँ पे हमें मंथ के लिए ड्रैग डाउन लिस्ट बनानी है, ड्रॉप डाउन लिस्ट। तो उसके लिए हम पहले यहाँ पे टाइप करते हैं जनवरी, इसे ड्रैग कर लेते हैं नीचे तक। अब यहाँ पर मंथ वाली सेल में आने के बाद हमें जाना है data, data validation. Data validation के अंदर यहाँ पर लिस्ट का ऑप्शन है, उस पर क्लिक कर देना है। और ये जो सोर्स का बॉक्स है उसके अंदर जाने के बाद आपको ये पूरा सिलेक्ट कर लेना है मंथ सभी और ओके दे देना है। तो यहाँ पे आपकी ड्रॉप डाउन लिस्ट आ जाती है। अभी इन दोनों सेल को सिलेक्ट कर लीजिए, इसकी साइज इंक्रीज कर दीजिए, फॉन्ट में सेंचुरी फॉन्ट दे देते हैं, बोल्ड, बैकग्राउंड में कलर दे देना है। बैकग्राउंड में कलर देने के लिए हम कंट्रोल वन प्रेस करेंगे। इसके अंदर फिल इफेक्ट में जाना है और कोई भी हम कलर सिलेक्ट कर लेते हैं, लाइट कलर, और इस कलर को सिलेक्ट, इस पैटर्न को क्लिक करके ओके दे देते हैं।
अब यहाँ पर अंडरलाइन देनी है तो हम ये वाली अंडरलाइन देते हैं, बॉटम डबल बॉर्डर वाली। और यहाँ पे दोनों मंथ एंड ईयर को सेपरेट करने के लिए लेफ्ट बॉर्डर सिलेक्ट कर लेना है। अब आपको यहाँ पे सिक्स सेल और सिलेक्ट करनी है, वन है, उसके अलावा सिक्स और उन सभी को सिलेक्ट करके बॉर्डर दे देनी है। हेडिंग को बोल्ड कर लीजिए और इन सभी को सिलेक्ट करने के बाद आपको जाना है फॉर्मेट में, रो हाइट यहाँ पे दे दीजिए रो हाइट 24 और फॉर्मेट कॉलम विड्थ में दे दीजिए 8.45 और ओके। मिडल दे दीजिए और सेंटर। अब इसका हम फॉर्मेट, इसका कलर चेंज कर देते हैं और इन सभी का भी कलर चेंज कर देते हैं। यहाँ पे हम ये लाइट कलर सिलेक्ट कर ले दे देते हैं। अब यहाँ पे हमें चाहिए कि किसी भी जो मंथ हम यहाँ पे सिलेक्ट करें उस मंथ की फर्स्ट डेट हमें चाहिए, तो उसके लिए हमें एक फॉर्मूला यहाँ पे अप्लाई करना होगा, इक्वल डेट ईयर है तो ईयर में हम ये ईयर सिलेक्ट करते हैं, एफ फोर से लॉक कर देते हैं, कॉमा मंथ। अब यहाँ पे हम मैच फंक्शन अप्लाई करेंगे, मैच लुकअप वैल्यू में हमें मंथ सिलेक्ट करना है, एफ फोर से लॉक करना है, कॉमा लुकअप एरे में हमारी जो सभी मंथ है उसे सिलेक्ट करना है, एफ फोर से लॉक कर देना है, comma exact month exact match चाहिए उसके लिए जीरो सिलेक्ट करना है, ब्रैकेट क्लोज, कॉमा हमें फर्स्ट डेट चाहिए किसी भी मंथ की, उसके लिए वन टाइप करते हैं, ब्रैकेट क्लोज और एंटर। तो यहाँ पे आप देखोगे कि जैसे ही मैंने अप्रैल मंथ सिलेक्ट किया है इसलिए फर्स्ट अप्रैल आ रहा है, जुलाई करता हूँ तो फर्स्ट जुलाई आ जाता है और अक्टूबर में फर्स्ट अक्टूबर। अब यहाँ पे हमें वीक डे फॉर्मूला अप्लाई करना है, equal week day, serial number में हमें ये डेट सिलेक्ट करनी है, कॉमा किसी भी मंथ में किसी भी इसमें वीक डे फंक्शन में ये वन है वो बाय डिफ़ॉल्ट है, तो हमें लेकिन जीरो सिलेक्ट करना है, नंबर जीरो, नंबर थ्री, तो नंबर मंडे से लेके संडे तक का वीक काउंट होगा मंथ, इसलिए हम यहाँ पे थर्ड वाला जो ऑप्शन पे डबल क्लिक कर देते हैं, ब्रैकेट्स क्लोज करके एंटर दे देना है। अब यहाँ पे जाने के बाद आपको आ जाना है मंथ में, ये मंडे लिखा हुआ है उसके नीचे आ जाइए, यहाँ पे फॉर्मूला अप्लाई कीजिए इक्वल।
ये हमारी डेट है उसको सिलेक्ट कीजिए, माइनस वीक नंबर और एंटर दे दीजिए। तो थर्टीन सितंबर ट्वेंटी ट्वेंटी फोर। अब इसमें इक्वल दिस प्लस वन, इसे ड्रैग कर लीजिए और नीचे तक इसको ड्रैग कर लीजिए। अब यहाँ पे आके मंडे में जो सेकंड वाली सेल है जहाँ पे ब्लैंक है वहाँ पे आइए, इक्वल ये छः तारीख वाली सेल है उसको सिलेक्ट कीजिए, प्लस वन और एंटर, और इसे नीचे तक ड्रैग कर लीजिए। तो हमारे मंथ आ चुका है। हमें मंथ और ईयर का इसमें काम नहीं है, हमें सिर्फ डेट चाहिए। तो इन सभी को सिलेक्ट कीजिए, कंट्रोल वन प्रेस कीजिए और नंबर में चले जाइए। यहाँ पे डेट के अंदर जाने के बाद नंबर में जाने, नंबर्स पे आपने क्लिक किया, उसके बाद जाइए कस्टम में और ये D D M M Y Y लिखा हुआ है तो डबल वाई और एम एम निकाल देना है, हमें सिर्फ डी डी रखना है और ओके दे देना है। इसे लीजिए सेंटर में और मिडल में, इसको बोल्ड कर देते हैं। अब इसका फॉन्ट हम चेंज करेंगे, Britannic bold, enter. Font size इसकी ट्वेल्व कर देते हैं। ये जो डे लिखे हुए उसका भी फॉन्ट चेंज कर देते हैं, कॉपर प्लेट, और इसको भी एंटर दे देते हैं। इसकी भी फॉन्ट साइज हम ट्वेल्व कर देते हैं। अब दोस्तों हमें क्या करना है, जो हमारा कैलेंडर रेडी हुआ है इसमें हमें सैटरडे संडे को रेड कलर से हाईलाइट करना है, तो उसे रेड कलर दे देते हैं। और करंट डेट है हमारी जो आज की, वो अलग हाईलाइट होनी चाहिए, तो इसको पूरा सिलेक्ट करते हैं। अब हम यूज़ करेंगे कंडीशनल फॉर्मेटिंग का। कंडीशनल फॉर्मेटिंग पे क्लिक कीजिए, न्यू रूल, उसमें क्लिक कीजिए use formula to determine which cell to format. इसके अंदर ये जो ऑप्शन ओपन हुआ है इस पर आप क्लिक कीजिए, इक्वल, ये हमारी सेल है, इसको क्लिक कर दीजिए डी सेवन। तो यहाँ पे हम डॉलर का साइन निकाल देंगे, सिर्फ डी सेवन लिखेंगे, इक्वल टुडे का function today bracket open bracket close. Format, format में जाने के बाद हमें अलग हाईलाइट करना है तो कौन सा कलर सिलेक्ट करना है वो हमें इसमें देना है इसमें। तो फॉन्ट में जाने के बाद हमें फॉन्ट कलर में देना है वाइट, और इसमें फील में हमें कोई बोल्ड डार्क कलर लेना होगा, तो हम इसके अंदर डार्क ब्लू ले लेते हैं और ओके दे देते हैं, ओके। तो जैसे ही अभी मैं अगस्त चल रहा है तो अगस्त सिलेक्ट करता हूँ, तो आज की डेट सेवन्थ अगस्त हाईलाइट होकर आ जाती है। अब हमें चाहिए कि जो हमारा मंथ स्टार्ट हुआ है फर्स्ट से, उसके पहले की या उसके बाद की भी कोई डेट अगर कैलेंडर में आ रही है तो वो अलग कलर में शो करे। तो इसको फिर से सिलेक्ट कीजिए, conditional formatting, new rule, use a formula to determine which cell to format. यहाँ पे आने के बाद टाइप कीजिए इक्वल।
D seven less than और ये सेल को जिसमें हमारी जो डेट है वो सिलेक्ट कर लीजिए। फॉर्मेट, हमें कोई अलग कलर देना है ताकि लाइट कलर देना है इसके अंदर, तो फिल में हम ले लेते हैं वाइट कलर, फॉन्ट साइज में हम ले लेते हैं इस तरह का कलर ले लेते हैं और ओके दे देना है। ओके, तो आप देखोगे जैसे ही एक तारीख से पहले की जो भी डेट थी वो उसका कलर चेंज हो गया है। हम जो मंथ सिलेक्ट कर रहे हैं उस, उसी मंथ की डेट्स हाईलाइट होनी चाहिए बोल्ड कलर में, बाकी सब लाइट में। तो अब हमें पहले वाला हमने कर दिया, बाद की डेट के लिए भी करना है तो फिर से सिलेक्ट करना है conditional formatting, new rule, use a formula to determine which cell to format. यहाँ पे आइए equal D seven greater than E O month bracket. जो हमारी डेट फर्स्ट किसी भी मंथ की फर्स्ट डेट आती है वो हमने सेल है जो है हमारी ये वाली, इसको सिलेक्ट करेंगे, कॉमा हमें किसी भी मंथ की लास्ट डेट चाहिए तो जीरो ब्रैकेट क्लोज, फॉर्मेट पे जाना है, फॉर्मेट फॉन्ट के अंदर ये वाला कलर सिलेक्ट कर लेते हैं और फिल के अंदर वाइट और ओके दे देना है। तो हमारे जो भी अगस्त के बाद का जो हमारा करंट सिलेक्टेड मंथ है उसके बाद की डेट होगी और पहले की डेट वो दोनों लाइट कलर में आ जाती है। अब जैसे यहाँ पे मैं मंथ चेंज करता हूँ ऑटोमेटिक मेरा कैलेंडर चेंज हो रहा है। अब हमें ये जो हमारी सेल है जिसमें हमने फॉर्मूला दिए हुए उन सभी को आपको सिलेक्ट कर लेना है और कंट्रोल वन प्रेस कर देना है, क्योंकि हमें ये हाइड करना है इसलिए हमने इसे सिलेक्ट किया। अब कस्टम में जाएंगे, यहाँ जनरल की जगह पे हम लिखेंगे थ्री टाइम सेमी कॉलन और ओके दे देंगे, तो ये हमारा हाइड हो जाएगा। अब आप दोस्तों देख सकते हो कि यहाँ पे जैसे ही मैं कैलेंडर में चेंज करता हूँ तो डेट मेरी ऑटोमेटिक अपडेट हो रही है। दोस्तों आशा करता हूँ कि Excel में Dynamic Calendar किस तरह से बनाते हैं वो आप समझ गए होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, कोई सजेशन है तो कमेंट करें और चैनल पे अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह के मेरे डेली इंपॉर्टेंट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।